तो उसे आप बुजूर्ग कहेंगे या नो जवान दिली के मुख्यमंत्री ने पानिपत निवासी जसमेर सिंग संधू की इस चोंका देने वाले उपलब्धी पर उन्हें ट्वीटर के जरिये बदाई दी और साल दर साल ऐसे ही कारनामे करते रहने की शुब काम नाये दी केचरिवाल ने अपने ट्वीट में लिखा अवेरी हापी बर्दे अधर एट फ्लाइंग संधू संधू के नाम से मशूर जसमेर सिंग संधू मूल रूप से करनाल की गगसीना गाव के रहने वाले हैं इस साल भी जसमेर सिंग ने अपना जन्म दिन अनोखी अंदाज में मनाया जसमेर सिंग संदू अपने जन्म दिन पर हर साल अपनी उम्र के आंकड़े को हराते हैं और जितने साल की उनकी उम्र होती है उससे ज़्यादा किलोमेटर दोडते हैं जसमेर सिंग 25 अगस को 63 साल की हुए हैं इस मोखे पर जसमेर सिंग संधु ने मंगलवार राद 12 बजे पानिपट टोल से दोड़ना शुरू किया और करनाल होते हुए वापस पानिपट दक दोड़ते हुए 63 किलोमेटर से जाधा का सफर तै किया पानिपट टोल पलाजा से मैंने अपने रेनिंग स्टार्ट की थी और मैं अपने साथ दो गारी रखता हूँ एक पिछे और आगरे ताकि ट्रैफिक से भी थुड़ा से रहे और मैं यहां से टोल पलाजा से और हाई टैचोंक करनाल से यू टरंग मैंने लिया और 63 किलोमेटर की रणी साथ गंटे 15 मिंटर 30 सेकिन में पूरी गी इस बार जस्मेर सिंग संदू युवाओं को सेहत के प्रति जागरू करने के लिए दोड़ रहे थे अच्छे भोजन और रनिंग से कैसे स्वास्ते ठीक रखा जा सकता है इसका जस्मेर सिंग संदू जीता जाकता ओधार जस्मेर सिंग अनाज नहीं खाते हैं यानी ना रोटी खाते हैं और ना चावल संदू ने कच्छी सबजी हरे पत्ते और फलों को ही अपना भोजन बना लिया है और इसी को अपनी उज्जा का कारण बदाते हैं दाल और दूद भी उनकी डाइट में शामिल है जस्मेर सिंग संदू अब अपनी दिवंगत पत्नी के नाम पर एक रनर्स फांडेशन की स्थापना करना चाहते हैं ताकि युवाओं को जागरू करने के साथ साथ गाउन देहात में मजूद रनिंग और अथलेटिक्स के टैलेंट को ढून कर उनको डाइट और ट्रेनिंग में विश्व सरी सुविधाय मुहिया करवाई जा सके ताकि वो अमारे देश का नाम आगे रोशन करें कर दो कर दो